नमस्कार सुप्रभाद आप सभी को एद के बहुत-बहुत मुभारक और शुप्तामना है फित्रों इस्लामिक कालेंडर के अनुसार नौवा महेना रमजान का पवित्र मास माना जाता है और इस मास को अलाह के बरकत और रहमत का भी मास माना जाता है चांद के दिखने से इसकी शुरुवात और चांद के दिखने से ही इसका अंत होता है और आज का दिन बहुत बहुत शुब दिन जबकि सभी आपस में प्यार से गले मिलते हैं प्यार से एक दूसरे को अपनी शुब कामनाय देते हैं और रमजान का तो पुरा मास ही ऐसा पाक्त मास जिसमें सभी अलाह की इबादत करते हैं नमास पढ़ते हैं बुराईयों से दूर रहते हैं तो सच मुझ हम सब को प्रेरित करने वाला बुराई से अच्छाई की ओर ले चलने वाला ये संदर सा पर्व तो आप सभी को एत की पुना शुप कामनाय देते हुए आईए चलते हैं अपने सुवाग्य की ओर ओम शांती जितना आप दूसरों के सहयोगी बनेंगे आप शिकायतों से दूर रहेंगे जीवन के अंदर शिक्वा, शिकायत, कंप्लेन करना, क्रिटिसाइज करना, आलोचना करना ये मनुष्य के जीवन में एक बहुत सहच सी भावना हो गई है और परिस्थितियां कभी कभी ऐसी आती हैं सामने कि मनुष्य जो है अपने जीवन के अंदर बहुत ही जल्दी से शिकायत कर देता है और शिकायत करना और उसे शब्दों में लाना, दूसरे व्यक्ति तक दे देना अपने शब्दों में ये ना केवल हमें ही असंतुष्ट करता है लेकिन वो व्यक्ति भी हमारी शिकायत की बात को सुनकर असंतुष्ट हो जाता है तो वो एक अलग ग्रिष्टिकोन होता है तो हमें भी अपने जीवन के अंदर शिकायत के स्थान पर अगर हम ग्रेटिट्यूट की भावना, धन्यवाद देने की भावना यानि इश्वर ने हमें भी तो अपने जीवन में बहुत कुछ दिया है और उसके लिए अगर ग्रेटिट्यूट रहता है धन्यवाद करने की भावना या दुसरे की विशेष्टाओं को देखने की भावना जब रहती है तो तब हम शिकायत नहीं करते हैं लेकिन हमारे मन के अंदर ये रहता है कि नहीं उस व्यक्ति के पास में भी और बहुत अच्छी बाते हैं और उसने मुझे बहुत सयोग भी दिया है इसलिए अगर हम अपने जीवन के अंदर खुश रहना चाहते हैं संतुष्ट रहना चाहते हैं तो गिला, शिक्वा और शिकायत को छोड़ कर हम दूसरों की तारीफ करें, उनका धन्यवाद दें और उनके भी मनोबल को बढ़ाते रहें, जिससे की हम अपने जीवन के अंदर ना केवल हम शक्ति वान बनेंगे, लेकिन साथ की साथ हमारे जीवन के अंदर शुद्ध संकल्प और भी अधिक से अधिक हमारे जीवन को आगे लेकर जाते रहेंगे. मित्रों, आज मई का पहला मंगलवार है, और आपको याद होगा और याद ना हो तो मैं याद दिलाया देता हूँ, कि मई के पहले मंगलवार को वर्ल्ड अस्थमा दे के रूप में मनाया जाता है, अस्थमा मित्रों हमारे श्वसन प्रणाली से जुड़ी हूई एक ऐसी तकलीफ जिसके कारण प्रतिवर्ष लाखों लोगों की मृत्य हो जाती है, यदि हम थोड़ा सा इस बात पर ध्यान रखें कि हम किस प्रकार अपनी जीवन प्रणाली को रखें और यदि इस प्रकार की तकलीफ हमें है, तो क्या-क्या हम ध्यान रखें तो अपने जीवन की और औरों के जीवन की रक्षा कर सकते हैं, तो आएए आज आपकी सेहत आप स्काइब है जानते रिड़ा क्ञशिध्ट मरह करें कर चांटी है हैं कि सब्राइब कहने जाता है इस बार 30 में को इसका епार इस वार रहा घ्लिव के क्लोज्ञ डी गैप्स इन अस्थमा कियर जो एक खैप्स है 나오र में hystma के ELاج में वहम जिसको खतम करें तो कियादके से हैं यह साथ हैं गैप से हामरा कि शीड़र दाइगनोसिस और ट्रीटमेंट में इसका ड्रीटमेंटा है तो सब को इसके अवेरनेस होने चाहिए इस साल हमारा यह लक्ष़ रहेगा दूसरा हमारा लक्षचर रहेगा कि गरीब और अमीर में जो डिफरेंस है इलाज में वो सबको बराबर मिले जाए, अमीर हो जए गरीब हो तीसरा, इसका रहेगा हमारा डिफरेंस कि ये लोगों को समझ आए कि एस्थमा जो है क्रॉनिक कंडिशन है मतलब एक बैमारी जो है रहने वाली कंडिशन है और इसका इलाज जो है लंबा जरूर है जिन्तों मुश्किल नहीं है और इसको एक्ट अस्त्मा नाम कोई चीज नहीं होती है हाँ आत्स्तुइम पूर्भ है कि थंडी गर्मी तक अलरजी आ सकता है और इसका डिली आप यूजक 3-Dimensional Healthcare Raja Yoga Meditative Lifestyle for Healthy Heart, Happy Mind, Healthy Body इसमें हमने काफी अस्तमा के मरीज जो क्राउनिक मरीज थे 33 साल से अस्तिरोड इपेंडेंट थे उनको भी अस्तमा कंट्रोल में आ गया मतादर दबाएं छूट गई अब इनको दबाएं के आवशकता नहीं है तो यह जो है आप meditation जो राजयों का meditation है जिसमें आप आउटर से इन्र से सोल कॉंशेस हो जाते हैं और क्योंकि लंक्स का क्रेंशन शांती से है तो जितनी अधिक गहरी शांती पीस पीस में बिंग इन प्रेजेंट तो आप इस विमारी से बस सकते हैं तो आप लेटेस्ट क्रीटमेंट करें आज यह मन में अवेर्नेस क्रेट करें समाज में आज की दिन हम क्रेट करेंगे आसपरोस में करेंगे समाज में करेंगे प्रोग्राम्स भी कर सकते हैं और लोगों में अवेर्नेस क्रेट करें कि मेडिटेशन राजयों का अच्छा तरीका है सासा जो दव पुश्यन्ति प्रती दिन सुनते हैं जो हमारे दिलों पर राज्य करते हैं आज हमारी साथ है श्री नरीश पतेल जी जो की फिल्म और टीवी के कई सीरियल्स की डारेक्टर है ब्रहमा गुमारी उसके साथ जुड़ कर इन्होंने भी बहुत सुन्दर अनुभाव प्राप्त किये हैं, जिन्हें हम आज उनकी अनुभाव में सुनेंगे. वही की जो मन की शान्ती है, सबसे बड़ी बात जिन्ड़ी में यह होती है। कि जैसे शांती वन जगा का नामी है और जैसा नाम है ऐसी जगा है तो आपको शांती शुकुन का ऐसास होता है भाग दोड़ बरी जिन्गी में हाला कि जाना फिर वही है काम करेंगे दादी इसे कल मुलाकाथ भी बहुत अच्छा लगा तो दादी ने भी बोला कि वेटर संस पुराव का सिस्टम तो बात उन्हें बहुत सही गई तो मैसा ही सोच लग एसे करने के लिए में और मेरे वाइफ भी आई है तो हम लोग अभी ऐसे करेंगे काम तो करना ही हो तो करते रहेंगे लेकिन वह भाहर काम करते करते भी यहां तक्ष्मे रहें के यहां से चीज़े मैं ने चिख आवी तीन दिन में कि फुड़ा यह जीवन कैसा और कितना आसान जीवन आपका हो जाता है कितना जीवन हलका हो जाता है बाकी यहां को फोड़ी कर काम मत करो चोड़ के आजाओ यह जो लिए बहुत सही है पित्रो हम अपने जीवन में शिकायत ज्यादा और शुक्रिया कम करते हैं इश्वर ने अलाह ने हमें कितनी सारी चीजें दी हुई हैं जिनके लिए हमें उनका शुक्र गुजार होना चाहिए लेकिन हम शिकायत इस बात की खरते रहते हैं कि मुझे ये चीज नहीं मिली या ये व्यक्ति मेरे साथ ऐसा व्याभार करता है यदि हम अपनी प्राप्त होई चीजों पर नजर दोड़ाएं और इश्वर का शुक्रिया अदा करते चलें तो सच्मुच नेमत होती चलेगी और भी ज्यादा हमारे जीवन में विकास होता चलेगा हम आनन्दित रहेंगे और यही सुन्दर कला ब्रह्म कुमारियां सिखाती हैं कि जो हैं उसके लिए इश्वर का शुक्रिया करें तो सच्मुच जीवन खुशाल होता चलेगा आई देखते हैं वो कहां इस सुन्दर सेवा कारिय को करके ये सुन्दर सीख लोगों को प्रदान कर रहे हैं सभी संद्रियों को संद्रिया करने का संदेश लिया गया giyat अजमेर संभाक संचालिय्क आधर्मिय राजयोगिनी बिके शामतादीवी जी ने बताया कि गया सभी है नहीं सची समाज सेवा है इसलिए निस्वाथ भाव से हम लोगों की सेवा करें जिससे हमारा जीवन स्वता ही सुख और शान्ती से भर्कूर हैगा बीके वीरेंद्र भाई जी जोकि ब्रह्मा कुमारी समाज सेवा प्रभाग के सक्रिय कार करता है उन्हों ने कहा कि समाज में सेवा करने की सही विधी तभी संभव होगी जब हम उसमें आभ्यात मिक्ता का परिवेश पनाएं एवं नैटिक मूनियों की शिक्षा भी दे सभा में उपस्थित समाज सेवियों को समाज सेवा प्रभाग एवं केकरी सेवा केंद्र के द्वारा मुमेंटो, सर्टिफिकेट, पाइल वव उपरना फेहना कर सम्मानित किया गया एवं सभी को इश्वरिय प्रसाद दे कर शुब कामनाय दी मित्रों आज उट्सव का देन एद का अर्थ ही होता है उट्सव तो क्यों न केवल आज ही नहीं, लेकिन अपने हर दिन को ही हम उट्सव बना लें जैसे आज हम एक दूसरे के गले मिल रहे हैं, एक दूसरे को दुआएं और शुब कामनाय दे रहे हैं क्यों न यही क्रम प्रती दिन चलता रहे और रोज ही हमारे लिए ईद हो, तो जीवन कितना सुन्दर हो जाएगा और व्रत जो हमने रखा, कुछ व्रत बुराईयों से दूर रहने का भी जरूर हम रख लें क्योंकि यदि हम बुराईयों से दूर रहेंगे, तभी तो जीवन उत्सव बन पाएगा और जैसे हमने रमजान के मास में जरूरत मंदों की मदद की, दिन धर्म के कारिय में लगे रहे क्यों ना हम जीवन में जो भी हमें जरूरत मंद दिखाई देते हैं, उन सब की जरूरतें पूर्ण करें सब के लिए इश्वर से, अल्ला से दूआ मांगते रहें कि सभी के जीवन में बरकत हो सब ही आगे से आगे बढ़ें और हम सब ही मिल जुल करके भाईशारी के साथ एकता के साथ रहें तो सचमुच समाज, राष्ट और समुचा विश्वर जन्नत नहीं बन जाएगा आएं हम सब मिल कर संसार को जन्नत बनाएं एक बार पुना आप सभी को एद के भेर सारी शुपकाम नाएं नमस्कार ओम शैंति